मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम जल्दी ही क्रिसमस मनाएंगे। एक सप्ताह के बाद एक सप्ताह में हम लोग क्रिसमस मनाएंगे। और क्रिसमस शांति का त्यौहार है, आनंद का त्यौहार है, प्रेम का त्यौहार है, मेल मिलाप का त्यौहार है। यही कारण है कि हम लोग पहले, या पहले मतलब कुछ वर्ष पहले तक क्रिसमस कार्ड भेजा करते थे। अपने भाई बहनों को, अपने रिश्तेदारों को, बंधु मित्रों को क्रिसमस कार्ड भेजते थे, अपने प्रेम को प्रकट करने के लिए, शांति को प्रकट करने के लिए, मेल मिलाप को प्रकट करने के लिए। लेकिन आजकल तो वो प्रथा समाप्त ही हो गई है। तो क्रिसमस शांति, मेल मिलाप, प्रेम और आनंद का त्यौहार है। हमारे पास एक सप्ताह बाकी रह गया है और इसलिए ये सप्ताह हमारे लिए मेल मिलाप का सप्ताह है। ये सप्ताह हमारे लिए मेल मिलाप का सप्ताह है। ईश्वर से मेल मिलाप और अपने भाई बहनों, रिश्तेदारों से भी और अन्य लोगों से भी मेल मिलाप। इसके लिए मैं आज आपके लिए उठाना चाहता हूँ एक वचन, मार्कुस का सुसमाचार, उसकी अध्याय बारह वाक्य उनतीस से इकतीस तक। मार्कुस का सुसमाचार अध्याय बारह वाक्य उनतीस से इकतीस तक। बहुत सुंदर है, प्रभु को स्पष्ट शब्दों में हमें समझाते हैं। वहाँ पर हम पढ़ते हैं, हम पढ़ेंगे अट्ठाईस से। तब एक शास्त्री ईसा के पास आया, उसने यह विवाद सुना था और ये देखकर कि ईसा ने सदूकियों को ठीक उत्तर दिया था, उनसे पूछा, सबसे पहली आज्ञा कौन सी है? एक शास्त्री ने प्रभु के पास आकर पूछा कि गुरुवर, सबसे पहली आज्ञा क्या है? ईसा ने उत्तर दिया, पहली आज्ञा यह है, इस्राएल सुनो, हमारा प्रभु ईश्वर एकमात्र प्रभु है। अपने प्रभु ईश्वर को अपने सारे हृदय, अपनी सारी आत्मा, अपनी सारी बुद्धि और सारी शक्ति से प्यार करो। दूसरी आज्ञा यह है, अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। तो एक शास्त्री ने प्रभु के पास आकर पूछा कि गुरुवर, सबसे बड़ा नियम क्या है? आप जानते हैं यहूदियों धर्म नियमों का धर्म है, ढेर सारे छोटे बड़े नियम। उन्होंने पूछा कि सबसे बड़ा नियम क्या है? तो प्रभु ने कहा, तुम अपने प्रभु ईश्वर को सारे हृदय से, सारी बुद्धि से, सारी आत्मा से और सारी शक्ति से प्यार करो। उसी सांस में प्रभु ने कहा, अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। हम इस पर मनन करेंगे। मैंने आपसे कहा कि ये मेल मिलाप का सप्ताह है, ईश्वर से मेल करना, एक दूसरे से मेल करना और इस प्रकार क्रिसमस के लिए अपने आप को तैयार करना। तो हम इस पर मनन चिंतन करेंगे। दो बातें, पहली बात ईश्वर को प्यार करना, दूसरी बात एक दूसरे को प्यार करना। ये दोनों हम विश्वासियों के लिए, मसीहियों के लिए हमारे व्यावहारिक जीवन और आध्यात्मिक जीवन का आधार है।
ईश्वर से प्रेम और मनुष्यों से प्रेम। सबसे पहला है, प्रभु कहते हैं अपने प्रभु ईश्वर को अपने सारे हृदय से, सारी बुद्धि से, सारी आत्मा से और सारी शक्ति से प्यार करो। हम विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय 6 वाक्य 5 में ये पढ़ते हैं, ये वहाँ से उद्धृत किया गया है। अपने प्रभु ईश्वर को प्यार करो, कैसे? सारे हृदय से। आप अपने पति या पत्नी या बच्चों या माँ-बाप को कैसे प्यार करते हैं? सारे हृदय से, हृदय की गहराई से प्यार करते हैं। अगर उसको कुछ हो जाता है तो आपका हृदय टूट जाता है, क्योंकि आपने उसको हृदय की गहराई से प्यार किया। प्रभु कहते हैं उसी तरह अपने प्रभु ईश्वर को सारे हृदय से प्यार करो, सारे मन से, सारी बुद्धि से प्यार करो। आप जिसको प्यार करते हैं वह हमेशा आपके मन में बना रहता है, उसके बारे में आप सोचते रहते हैं, उसका ख्याल कर किए रहते हैं, उसके बारे में चिंता करते हैं, हमेशा परेशान रहते हैं। बच्चे हो, पति हो, पत्नी हो, जिनको भी आप प्यार करते हैं उसके बारे में बराबर चिंतित रहते हैं। प्रभु कहते हैं उसी तरह अपने प्रभु ईश्वर को प्यार करो, सारे मन से, सारी बुद्धि से। प्रभु कहते हैं अपने प्रभु ईश्वर को सारी आत्मा से प्यार करो। आत्मा से प्यार करने का मतलब क्या है? अंतरतम से, जुबान से नहीं, अंतरतम से प्यार करो। आप अपने बच्चों को और माँ बाप को अपनी जुबान से केवल नहीं प्यार करते हैं, अंतरतम से, अंदर के अंदर से प्यार करते हैं। यशायाह नबी की ग्रंथ के अध्याय 29 उसके वाक्य 13 में प्रभु कहते हैं, यशायाह अध्याय 29 वाक्य 13 प्रभु कहते हैं ये लोग मुख से मेरी आराधना करते हैं लेकिन इनका हृदय मुझसे दूर है। ये लोग मुख से मेरी आराधना करते हैं लेकिन इनका हृदय मुझसे दूर है। मुझे लगता है कई विश्वासियों और मसीहों के बारे में ही प्रभु यही कहते हैं। ये मुंह से आराधना करते हैं, मुंह से पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, स्तुति करते हैं, लेकिन इनका हृदय मुझसे दूर है। ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रभु कहते हैं अपनी आत्मा से प्यार करो। और प्रभु कहते हैं अपनी सारी शक्ति से प्यार करो। जब आप अपने बच्चों को प्यार करते हैं, माँ बाप को प्यार करते हैं, पति पत्नी को प्यार करते हैं, भाई बहन को प्यार करते हैं, तो अपनी सारी शक्ति से प्यार करते हैं। बच्चा बीमार पड़ जाता है, पैसा ज़्यादा चाहिए तो जमीन तक बेचने के लिए तैयार हो जाते हैं, दिन रात उसकी सेवा में लगे रहते हैं।
सारी शक्ति से आप उसकी सेवा करते हैं, आप उसको प्यार करते हैं। प्रभु कहते हैं सारी शक्ति से प्यार करो। मलाकी के ग्रंथ के अध्याय एक उसके वाक्य सात और आठ में प्रभु कहते हैं, तुमने मेरी वेदी को, प्रभु पुरोहितों को संबोधित कर रहे हैं, पुरोहितों को संबोधित करके बोलते तुमने मेरी वेदी को प्रदूषित किया। तुम पूछोगे कैसे प्रदूषित किया, मैं तुम्हें समझाऊंगा। जब तुमने लंगड़े और रोगी जा, जानवरों को मेरी वेदी पर चढ़ाए, उस समय क्या तुमने मेरी वेदी को प्रदूषित नहीं किया? उस जमाने के पुरोहितों ने सोचा कि अरे बलि चढ़ाना है, काटना है, जलाना है, उसके लिए अच्छे जानवर क्यों देंगे? अच्छे अच्छे पशुओं को रखते थे और लंगड़े और रोगी पशुओं को बलि चढ़ाते थे। प्रभु कहते हैं तुम अपने गवर्नर के लिए ऐसा करके देखो, क्या वो तुमसे प्रसन्न होगा? तो प्रभु कहते हैं कि अपनी सारी शक्ति से प्रभु ईश्वर को प्यार करो। हम यूहन्ना के सुसमाचार की अध्याय इक्कीस उसके वाक्य पंद्रह से सत्रह तक में पढ़ते हैं। प्रभु ने अपने पुनरुत्थान के बाद अपने शिष्यों को नाश्ता खिलाया गलीलिया झील के तट पर, और उसके बाद सीमोन से एक सवाल किया, सीमोन यूहन्ना के पुत्र, बताओ क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? सीमोन बताओ, क्या तुम मुझे अपने माँ बाप से ज्यादा प्यार करते हो, भाई बहनों से ज्यादा, पत्नी से ज्यादा, अपने पेशे से ज्यादा, अपनी जान से ज्यादा, अपने स्वास्थ्य से ज्यादा, अपने सौंदर्य से ज्यादा मुझे प्यार करते हो? और मुझे लगता है प्रभु ईश्वर आज हम में से हर एक से यही सवाल करता है, क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? हमारे जीवन की गड़बड़ियों का कारण संतुलन बिगड़ जाना है। हमने ईश्वर का स्थान अन्य चीजों और लोगों को दिया है। आज लोग धन की पूजा करते हैं, दौलत की पूजा करते हैं, पैसे की पूजा करते हैं, उसके लिए लड़ मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। उनके लिए उनका धन, दौलत, पैसा सब कुछ है। आज इंसान प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से धन की पूजा करते हैं, उनका वो ईश्वर बन गया है। प्रभु का वचन हमें समझाता है। हम पढ़ेंगे लूकास के सुसमाचार के अध्याय बारह में उसके वाक्य सोलह से इक्कीस तक प्रभु यीशु एक बहुत सुंदर दृष्टांत सुनाते हैं। उस जमाने की बात है, एक धनी व्यक्ति था, उसके पास बहुत ज़मीन थी और उसकी अच्छी फसल हुई। उसने सोचा कि मैं क्या करूँगा, ये सारा अनाज कहाँ इकट्ठा करूँगा। मैं ऐसा करूँगा कि मैं अपना बखार तोड़ूँगा और बड़ा बनाऊँगा और सारे अनाज को इकट्ठा करके कहूँगा अपनी आत्मा से, अब म-, मस्ती करो, आराम करो, तुम्हारे लिए कई वर्षों के लिए अनाज इकट्ठा है।
उस दृष्टांत में प्रभु कहते हैं, उसी रात को ईश्वर उसके पास आता है और उससे पूछता है, रे मूर्ख, यदि आज ही रात को तेरे प्राण तुझसे ले लिए जाएं तो ये सारा धन किसका हो जाएगा? वाक्य इक्कीस में प्रभु यीशु कहते हैं, यही दशा उसकी होती है जो अपने लिए तो धन एकत्र करता है, लेकिन ईश्वर की दृष्टि में धनी नहीं है। यही दशा उसकी होती है जो अपने लिए तो धन एकत्रित करता है, लेकिन ईश्वर की दृष्टि में धनी नहीं है। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय छह उसके वाक्य चौबीस में प्रभु यीशु कहते हैं, तुम दो मालिकों की सेवा नहीं कर सकते, तुम दो मालिकों की सेवा नहीं कर सकते, तुम धन और ईश्वर दोनों की सेवा नहीं कर सकते। तुमको चुनना होगा, तुमको या तो धन को चुनना होगा या तो ईश्वर को चुनना होगा। तुम दो मालिकों की सेवा नहीं कर सकते, तुम धन और ईश्वर दोनों की सेवा नहीं कर सकते। याकूब का पत्र अध्याय चार वाक्य चार में याकूब कहते हैं, रे कपटी और बेईमान लोगों, कि आप लोग नहीं जानते हैं कि संसार से मित्रता का मतलब है ईश्वर से बैर। संसार से मित्रता का मतलब है ईश्वर से बैर। जो संसार से मित्रता बनाना चाहता है वो ईश्वर का शत्रु बन जाता है। ये दोनों एक साथ नहीं जा सकते। हमें चुनना होगा। अगर आप ईश्वर को चुनेंगे तो ईश्वर के राज्य के सारे गुण, सारी बातें आपके जीवन में देखने को मिलेंगी। धन को चुनिए, उसके साथ साथ सांसारिक क्लेश अपनाइए। हमें चुनना होगा। यूहन्ना के पहले पत्र के अध्याय दो उसके वाक्य पंद्रह से सत-, पंद्रह और सोलह में यूहन्ना कहते हैं, मेरे प्रिय भाइयों, आप संसार से प्यार ना करें, न संसार की चीजों से। आप संसार से प्यार ना करें, न संसार की चीजों से। जो संसार से प्यार करता है उसके अंदर पिता का प्यार नहीं है। हम धन संपत्ति को अपना ईश्वर नहीं बना सकते। हमारी समस्या यह है कि हमने धन संपत्ति को अपना ईश्वर बनाया है और हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में शांति हो, प्रेम हो, आनंद हो। दोनों संभव नहीं है। प्रेम, शांति, आनंद, कृपा, ये सब ईश्वरीय गुण है, ये सब दैविक गुण है। ये धन से प्राप्त नहीं हो सकता है। धन से शांति नहीं मिल सकती है, धन से प्रेम नहीं मिल सकता है, धन से आनंद, सच्चा आनंद नहीं मिल सकता है, धन से कृपा नहीं मिल सकती है। इसीलिए प्रभु कहते हैं कि तुमको चुनना होगा। यूहन्ना कहते हैं दोनों, अ, संसार से प्यार नहीं करना, ना संसार की चीजों को। अगर संसार और संसार की ची-, चीजों को ज्यादा प्यार करेंगे ईश्वर से ज्यादा, तो पिता का प्यार आपके अंदर नहीं होगा। तिमोथी के नाम संत पौलुस का पहला पत्र अध्याय छह वाक्य सात सुनिए।
वहां पर पौलुस कहते हैं, हम इस संसार में कुछ भी नहीं ले आए, हम इस संसार में कुछ भी नहीं ले आए और इस संसार से कुछ भी नहीं ले जाएंगे। यह क्या ये सत्य नहीं है? धनी से धनी लोग मर जाते हैं, कैसे मरते हैं? खाली हाथ। अय्यूब के ग्रंथ में अय्यूब क्या कहता है? मैं नंगा ही मां के गर्भ से आया और नंगा ही इस धरती के गर्भ में जाऊंगा। मैं नंगा ही अपनी मां के गर्भ से आया और नंगा ही इस धरती के गर्भ में जाऊंगा। ये एक सच्चाई है। हमें धन और दौलत को अपने ईश्वर नहीं बनाना चाहिए। प्रभु पूछते हैं, क्या तुम इन सबसे ज्यादा मुझे प्यार करते हो? कुछ लोग मनुष्यों को ईश्वर से ज्यादा प्यार करते हैं। अधिकतर लोग ये के जीवन में मैं ये देखता हूं, ईश्वर से ज्यादा मनुष्यों को प्यार करते हैं। पति को, पत्नी को, बच्चों को, माँ-बाप को, मित्रों को, दोस्तों को, भाई को, बहन को ईश्वर से ज्यादा प्यार करते हैं। वे उनके गुलाम हैं। अगर पति बोलेगा तुम प्रार्थना नहीं करना तो प्रार्थना करना बंद करेगी, चर्च नहीं जाना चर्च नहीं जाएगी। माँ बाप बोलेंगे तुम नहीं करना तो नहीं करेंगे। उनके लिए उनके माँ बाप, उनके पति, उनका पत्नी, उनकी पत्नी, उनका भाई, उनकी बहन, उनके बच्चे ईश्वर बन गया है। यशायाह नबी के ग्रंथ अध्याय दो वाक्य बाईस बहुत जबरदस्त वचन है। वहां पर प्रभु क्या कहते हैं? मनुष्यों पर भरोसा मत रखो, मनुष्यों पर भरोसा मत रखो, क्योंकि मनुष्य नाक का श्वास मात्र है। मनुष्यों पर भरोसा मत रखो, क्योंकि मनुष्य नाक का श्वास मात्र है। बंद हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। उस पर जो भरोसा रखता हो बेवकूफ और मूर्ख सिद्ध होगा। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय सैंतीस में प्रभु कहते हैं, जो अपने माँ बाप को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरा शिष्य होने योग्य नहीं है। जो अपने माँ बाप को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरा शिष्य होने योग्य नहीं है, और जो अपने बच्चों को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरा शिष्य होने योग्य नहीं है। हमें ईश्वर को पहला स्थान देना है, ईश्वर से, ईश्वर से ज्यादा प्यार करना है। यिर्मयाह नबी अध्याय सत्रह उसके वाक्य पाँच और छह को पढ़िएगा। यिर्मयाह अध्याय सत्रह वाक्य पाँच और छह, वहां पर प्रभु का वचन कहता है, धिक्कार उस मनुष्य को जो ईश्वर से मुंह मोड़ लेता है और मनुष्यों पर भरोसा रखता है। धिक्कार उस मनुष्य को जो ईश्वर से मुंह मोड़ लेता है और मनुष्यों पर भरोसा रखता है। वो मरुभूमि के पौधे की तरह है जो कभी अच्छे दिन नहीं देखते। वह मरुभूमि के पौधे की तरह है जो कभी अच्छे दिन नहीं देखते, लेकिन आगे देखेंगे वाक्य सात और आठ में, धन्य है वह मनुष्य जो ईश्वर पर भरोसा रखता है। वह जलस्रोत के किनारे रोपे गए वृक्ष के समान है जो समय पर फल देता है। वो धूप से नहीं डरता है, उसके पत्ते हरे भरे रहते हैं। तो कुछ लोग लोगों को अपना ईश्वर बनाते हैं, कुछ लोग अपने आप को और भोग विलास को, ऐश आराम को, सेक्स को, लैंगिक रिश्तों को ईश्वर से ज्यादा महत्व देते हैं, ईश्वर से ज्यादा महत्व देते हैं। आजकल यही देखने को मिलता है। मनोरंजन, ऐश आराम, भोग विलास, सेक्स, इसको ईश्वर का स्थान देते हैं। ये कोई टिकाऊ नहीं, हम जानते हैं कोई टिकाऊ नहीं है, समय के अनुसार सब बदल जाता है, ये सब परिवर्तनशील हैं, टिकाऊ नहीं, हम जानते हैं। इसीलिए प्रभु कहते हैं तुम अपने प्रभु ईश्वर को सारे हृदय, सारे मन, सारे आत्मा और सारी शक्ति से प्यार करो। मेरे प्रिय भाई और बहनों, एकमात्र व्यक्ति जो हमारे संपूर्ण प्रेम के योग्य है वो ईश्वर है। इसलिए अपने जीवन में और अपने परिवार के जीवन में ईश्वर के लिए स्थान दें, समय दें, मौका दें, ईश्वर के वचनों को पढ़ने और सुनने के लिए समय दें, ईश्वर पर भरोसा रखें। प्रभु कहते हैं अपने प्रभु ईश्वर को सारे हृदय, सारे बुद्धि, सारे आत्मा और सारी शक्ति से प्यार करो। अय्यूब के ग्रंथ के अध्याय बाईस वाक्य इक्कीस, बहुत सुंदर वचन वहां लिखा हुआ है, ईश्वर से मेल कर लो तुम्हें फिर सुख शांति मिलेगी। ईश्वर से मेल कर लो तुम्हें फिर सुख शांति मिलेगी। ईश्वर को अपने जीवन में लाओ तुम्हें फिर सुख शांति मिलेगी। ईश्वर से प्यार करो तुम्हें फिर सुख शांति मिलेगी। उड़ाऊ पुत्र का उदाहरण लीजिए, उड़ाऊ पुत्र का उदाहरण लीजिए। उसका कल्याण उसकी वापसी में था। पिता के भवन की ओर वो चल पड़ा। तंगी में जीने वाला वो जवान लड़का, परदेश में सुअरों को चराने वाला वो जवान लड़का अपने पिता के भवन की ओर वापस आया और उसको सब कुछ प्राप्त हो गया। ईश्वर से मेल कर लो तुम्हें सुख शांति मिलेगी। कि आज तक आपने ईश्वर को स्थान नहीं दिया है, सांसारिक चीजों को ज्यादा महत्व दिया है, लोगों को महत्व दिया है, ये समय है।
ईश्वर से मेल करने का समय है, ईश्वर के करीब आने का समय है, ईश्वर को समय देने का समय है, प्रार्थना के लिए समय देने का समय है, प्रभु के वचनों को सुनने का समय है, प्रभु पर भरोसा रखने का समय है, ईश्वर के करीब आने का समय है। प्रभु इस क्रिसमस में आपको आशीष पर आशीष देंगे। दूसरा है, प्रभु कहते हैं अपने पड़ोसियों को अपने समान प्यार करो। अपने पड़ोसियों को अपने समान प्यार करो। हम अपने आप को कितना प्यार करते हैं, है ना? बाप रे, कितना प्यार करते हैं। हम अपना कितना ख्याल करते हैं। हर जगह सुरक्षा चाहिए, ख्याल करते हैं। अपने सेहत का कितना ख्याल करते हैं, अपने भविष्य के बारे में कितना सोचते हैं, कितना ख्याल करते हैं। प्रभु कहते हैं दूसरों को भी उसी तरह प्यार करो। क्यों? क्योंकि वचन कहता है, बाइबल कहती है कि ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाया है। ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाया है। ईश्वर ने आपको अपना प्रतिरूप बनाया है। आप ईश्वर के प्रतिरूप हैं। और आपके बगल में जो रहता है ना, वो भी ईश्वर का प्रतिरूप है। वो भी ईश्वर का प्रतिरूप है। आज तक आपने सोचा नहीं होगा। जब आप उसको प्यार करते हैं, आप ईश्वर को ही प्यार करते हैं, अपने आप को ही प्यार करते हैं। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 25 वाक्य 40 में प्रभु यीशु कहते हैं, इन छोटों में से किसी एक के लिए तुमने जो कुछ किया वो तुमने मेरे ही लिए किया। आवश्यकता में पड़े, जरूरत में पड़े हर एक व्यक्ति के अंदर यीशु आपको पुकार रहे हैं, उसमें यीशु निवास करते हैं। इसलिए हमें दूसरों को उसी तरह प्यार करना है जिस तरह हम अपने आप को प्यार करते हैं। आपको याद है प्रेरित चरित्र के अध्याय 9 में आप पढ़ेंगे, साउल जो प्रभु यीशु के शिष्यों पर अत्याचार करता था, दमिश्क के मार्ग पर उसको गिराया जाता है। और प्रभु ने साउल से एक सवाल किया। क्या सवाल किया? साउल, साउल, तुम मुझ पर क्यों अत्याचार करते हो? मुझ पर। यीशु कहते हैं मेरे शिष्यों पर जो अत्याचार करता है वो मुझ पर अत्याचार करता है, क्योंकि मेरे शिष्यों के अंदर मैं निवास करता हूं। हमारे अंदर ये भाव आना चाहिए, जानना चाहिए। एक सच्चाई है, कभी-कभी हम लोग भूल जाते हैं, हम ख्याल नहीं करते हैं। मत्ती के सुसमाचार की अध्याय 7 उसका वाक्य 12 बहुत प्रसिद्ध वचन है। क्या लिखा हुआ है? दूसरों से अपने प्रति जैसा व्यवहार चाहते हो तुम भी उनके प्रति वैसा ही किया करो।
दूसरों से अपने प्रति जैसा व्यवहार चाहते हो तुम भी उनके प्रति वैसा ही किया करो। यही संहिता और नबियों की शिक्षा है। दूसरों से तुम अपने लिए जो व्यवहार चाहते हो उसी तरह दूसरों पर व्यवहार करो, के साथ व्यवहार करो। हम दूसरों से प्यार चाहते हैं, हम दूसरों से अंगीकार चाहते हैं, हम दूसरों से प्रशंसा चाहते हैं, हम दूसरों से सम्मान चाहते हैं। प्रभु कहते हैं कि वो भी, तुम भी उनको दो, सम्मान दो और पाओ, प्रशंसा दो और पाओ, अंगीकार दो और पाओ, प्यार दो और पाओ। क्योंकि लूकास के सुसमाचार के अध्याय 6 उसके वाक्य 37 और 38 में प्रभु कहते हैं, किसी के विरुद्ध निर्णय ना दो और तुम्हारे विरुद्ध भी निर्णय नहीं दिया जाएगा। क्षमा करो और तुम्हें भी क्षमा मिल जाएगी, दो और तुम्हें भी दिया जाएगा। दबा दबा कर, हिला हिला कर, भरी हुई ऊपर उठी हुई पूरी की पूरी नाप तुम्हारी गोद में डाली जाएगी, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। शब्दों का ख्याल कीजिए, ये प्रभु यीशु के वचन है। प्रभु कहते हैं जिस नाप से तुम नापते हो उसी नाप से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। जिस नाप से तुम नापते हो उसी नाप से नापा जाएगा। यूहन्ना का पहला पत्र अध्याय 4 उसके वाक्य 8 में लिखा हुआ है। यूहन्ना का पहला पत्र अध्याय 4 वाक्य 8 में लिखा हुआ है, जो प्यार करता है वो ईश्वर को जानता है, लेकिन जो प्यार नहीं करता है वो ईश्वर को नहीं जानता है, क्योंकि ईश्वर प्रेम है। यूहन्ना कहते हैं जो प्यार करता है वो ईश्वर को जानता है, और जो प्यार नहीं करता है वो ईश्वर को नहीं जानता है, क्योंकि ईश्वर प्रेम है। बाइबल में जानने का मतलब है अनुभव करना। जो प्यार करता है वो ईश्वर का अनुभव करता है, जो प्यार नहीं करता है वो ईश्वर का अनुभव नहीं कर सकता है, क्योंकि ईश्वर प्रेम है। बहुत सारे मसीह और विश्वासी भाई बहनों को ईश्वर का अनुभव, गहरा अनुभव इसीलिए नहीं है क्योंकि वे प्यार करने को तैयार नहीं है, क्षमा करने को तैयार नहीं है। जो प्यार करता है वो ईश्वर को जानता है, ईश्वर का अनुभव करता है। यूहन्ना का पहला पत्र अध्याय 4 वाक्य 20 में यूहन्ना कहते हैं, यदि कोई कहता है मैं ईश्वर से प्यार करता हूं, यदि कोई कहता है कि मैं ईश्वर को प्यार करता हूं और अपने भाई या बहन से बैर करता है, वह झूठा है। क्योंकि यदि वह अपने भाई या बहन जिसको वो देखता है प्यार नहीं कर सकता है, तो वह ईश्वर जिसको वो नहीं देखता वो प्यार नहीं कर सकता है।
देखिए कितना जबरदस्त वचन है। यूहन्ना कहते हैं, यदि कोई कहे मैं ईश्वर से प्यार करता हूं, भक्ति करता हूं, ईश्वर से प्यार करता हूं, और यदि वो अपने भाई या बहन से बैर करता है तो वो झूठा है, क्योंकि यदि वो अपने भाई और बहन जिसको देखता है प्यार नहीं कर सकता है, तो आप ईश्वर को जिसको देखता नहीं प्यार नहीं कर सकता है। यदि हम अपने भाई बहनों को प्यार नहीं कर पाते, उनको क्षमा नहीं कर पाते, तो हम ईश्वर को प्यार नहीं कर पाएंगे, ईश्वर को ग्रहण नहीं कर पाएंगे। प्रभु यीशु का जन्म कहाँ पे हुआ था? एक गौशाले में हुआ था। वो गौशाला एक सुंदर प्रतीक है। वह गौशाला एक सुंदर प्रतीक है। किस बात का प्रतीक है? समानता का प्रतीक है। वो समानता का प्रतीक है, सामंजस्य का प्रतीक है। उस गौशाले में सब कोई है, जानवर भी है, घास फूस भी है, और उसमें मनुष्य भी आ गया है, प्रभु भी आ गए हैं। देखिए, सामंजस्य, समानता। यीशु समानता में आए। और अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में प्रभु आए, कार्य करें, क्रिसमस हो, तो आपको गौशाला बनाना ही पड़ेगा। मैं जानता हूं कि बहुत सारे catholic भाई बहन अपने घरों पे छोटे-छोटे गौशाले चरनी जैसे बनाते हैं, उसमें थोड़ी प्रभु आएंगे, प्रभु आप में आएंगे। यीशु को ग्रहण करना है तो हमें गौशाला जैसी स्थान को बनाने की जरूरत है। केवल उन्हीं लोगों के जीवन में प्रभु आएंगे जिनका हृदय बड़ा है, मन बड़ा है। केवल उन्हीं लोगों के जीवन में प्रभु आएंगे जिनका मन बड़ा है, जिनका हृदय बड़ा है, क्योंकि प्रभु यीशु सबके लिए आए हैं। क्योंकि प्रभु यीशु सबके लिए आए हैं। प्रभु यीशु सबके लिए आए हैं, इसीलिए हमें अपने संसार को बड़ा बनाना है, अपनी दुनिया को बड़ा बनाना है। मैं, मेरी पत्नी, मेरे बच्चे, नहीं, नहीं, बड़ा बनाइए। विशेष करके आज जब बहुत ज़्यादा शहरीकरण है, ये शहर की संस्कृति बन चुकी है कि मैं और मेरा परिवार, और किसी के बारे में मेरा कोई ख्याल ही नहीं है, मैं जानता ही नहीं हूं पड़ोस में कौन रहता, I don't know, मैं नहीं जानता। हमारी दुनियाएं कितनी छोटी होती जा रही हैं, कितने संकीर्ण होती जा रही हैं।
हमें अपनी दुनिया को बड़ा करना है। पुराने ज़माने में लोगों के पास बहुत बड़ा दिल था, पूरा समुदाय उनके साथ था, पूरा गांव उनके साथ था, लेकिन धीरे धीरे हम लोग संकीर्ण बनते जा रहे हैं। जैसे जैसे हमारी दुनिया छोटी होती जाती है, हमारा हृदय भी छोटा होता जा रहा है। छोटा हृदय, सिर्फ मेरी पत्नी, पति और बच्चों को प्यार करने वाला हृदय है, दूसरों के लिए खुला नहीं है, दूसरों को क्या हो रहा है कोई पता नहीं है। संवेदनहीन, सहानुभूति रहित, बगल में कुछ भी हो रहा है कोई बात नहीं, उनकी बात है ना, हम लोग ठीक हैं। तो हमारा हृदय भी छोटा होता जा रहा, हमारा मन भी छोटा होता जा रहा, कितना संकीर्ण होता जा रहा बताइए। आज कितनी लड़ाई चल रही है धर्म के नाम पर, जात के नाम पर। कितना छोटा हो गया हमारा मन। हमारे मन में ज्यादा लोगों को समावेश नहीं करने देते हैं, आने नहीं देते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में प्रभु यीशु नहीं आ सकते हैं, क्योंकि प्रभु यीशु सबके लिए आए हैं, सबके साथ हैं और सबके लिए हैं। प्रभु यीशु सबके लिए आए हैं, सबके साथ रहने के लिए आए हैं। आज हमें प्रभु यीशु को ग्रहण करना है। हम चाहते हैं कि प्रभु की कृपाएं हमारे परिवार और हमारे जीवन में आएं, तो हमें भी एक गौशाला बनाना पड़ेगा, एक ऐसा गौशाला जिसमें सबको स्थान है। उस गौशाले में गरीब गडेरिए भी आए, उस गौशाले में ज्योतिषी भी आए। एक ऐसा गौशाला, एक ऐसा मन, एक ऐसा हृदय जो बड़ा है, जो विस्तृत है। आइए हम प्रार्थना करें। धन्यवाद देते हैं प्रभु तेरे पवित्र वचनों के लिए। धन्यवाद देते हैं तेरे संसार में आगमन के लिए। तेरे संसार में आगमन ही एक बहुत बड़ा संदेश है यीशु। तेरा यहां आना ही एक बहुत बड़ा संदेश है। तेरे जन्म के द्वारा ही तूने संसार को बहुत बड़ा संदेश दिया है। तेरे जन्म के समय स्वर्गदूत ने गाया, स्वर्ग में परमेश्वर की महिमा और पृथ्वी पर उसके कृपा पात्रों को शांति मिले। ये क्रिसमस सारे संसार के लिए शांति का क्रिसमस बने प्रभु। प्रभु यीशु, तेरा हृदय इतना बड़ा था, तू सबके लिए आया, सबके साथ आया, सबके साथ रहने आया। हमारे भी हृदयों को बड़ा बना दे।
हमारे हृदय सांसारिक होते जा रहे हैं, हमारा हृदय संसार में रमते जा रहे हैं, सांसारिक चीजों में ही लिप्त होते जा रहे हैं। हमें स्वर्गिक और विस्तृत मन और हृदय के बना। प्रभु यीशु, तेरे इस आगमन के द्वारा, इस क्रिसमस के द्वारा हमारे और हमारे परिवार के जीवन में परिवर्तन आ जाए। हमारे हृदय बदले, मन बदले, जीवन बदले, घर के द्वार खुल जाए। ये प्रभु यीशु, उन वचनों को सुनने वाले एक एक भाई बहनों को आशीष देना, एक एक भाई बहन को आशीर्वाद देना, उनके जीवन में इस वर्ष एक नया क्रिसमस होने देना, एक सुंदर क्रिसमस होने देना। तेरी स्तुति, तेरी महिमा, तेरी आराधना।